एक्सेल के इस सेशन में हम जानेंगे टेक्स्ट फ़ंक्शन के बारे में। जैसा कि सबसे पहला क्वेश्चन है go to the new sheet and find out the character for which code 71 is assign जैसा कि हम जानते हैं कि हर एक कैरेक्टर सिंबल नंबर को कोड दिया गया है। इस कोड को हम आस्की कोड के नाम से जानते हैं। अब हमें यहाँ यह जानना है कि 71 कोड किस कैरेक्टर को असाइन किया गया है, यानी दिया गया है। चलते हम अपने पुराने एक्सेल शीट पे और एक नया शीट इंसर्ट कराते हैं। इंसर्ट कराने के बाद हमें यहाँ पे 71 का कोड 71 का कौन सा 71 कोड किस कैरेक्टर को दिया गया है ये जानना है। तो हम 71 यहाँ लिख देते हैं और चलते हैं फॉर्मूलाज में और फ़ंक्शन लाइब्रेरी में टेक्स्ट में। टेक्स्ट में यहाँ कैरेक्टर कैरेक्टर फ़ंक्शन हमें ये बताएगा कि 71 किस कैरेक्टर को दिया गया है। हम यहाँ पे नंबर के जगह इस सेल का नाम सेलेक्ट कर लेते हैं और यहाँ पे A1 आ गया। अब ओके बटन प्रेस करते हैं। हमें यहाँ आंसर मिल गया जी। मीन्स 71 कोड जो दिया गया है वो है, वो किसके लिए दिया गया है? कैपिटल जी के लिए। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। Find out the code for the character U capital U अब हमें कैपिटल यू के कोड के बारे में जान, तो यहाँ पे हम कैपिटल यू लिख देते हैं और डायरेक्ट यहाँ पे अगर आपको याद है, आपको पता है कि कौन सा फॉर्मूला लगाना है तो आप डायरेक्ट यहाँ लिख सकते हैं इक्वल टू कोड और यहाँ पे ए टू सेल और यहाँ पे इंटर। मीन्स कैपिटल यू का कोड है 85। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। Write Gurukul in cell B5 and find out the character, find the character K in which number it is. Means हमें B5 में Gurukul Universal गुरुकुल लिखना है और हमें यह पता करना है कि K किस नंबर पे है। तो इसके लिए यहाँ पे टेक्स्ट में फाइंड, फाइंड में फाइंड टेक्स्ट हमें क्या ढूंढना है, तो K, capital K। Within text यानी किसमें, तो गुरुकुल। स्टार्टिंग।